मैं सरो शक्तिमान परमात्मा के अस्तित्यों को मानने से इंकार करता हूँ मैं नास्तिक इसलिए नहीं बना कि मैं अभिमानी हूँ, पाखंडी या निरर्थक हूँ मैं ना तो किसी का आउतार हूँ, ना इश्वर का दूद्ध और ना ही खुद परमात्मा मैं अपना जीवन एक मकसद के लिए नियोचावर करने जा रहा हूँ, और इससे बड़ा आश्वासन भला क्या हो सकता है इश्वर में विश्वास रखने वाला एक हिंदू, पुनरजन में एक राजा बनने की आशा कर सकता है एक मुसल्मान या एक इसाई को स्वर्ग में भोग विलास पाने की इच्छा हो सकती है उसे अपने कश्ट और कुर्बानियों के बदले पुरस्करत होने की काम ना हो सकती है लेकिन मुझे क्या आशा करनी चाहिए मैं जानता हूँ कि जिस पल रसी का फंदा मेरे गले में लगेगा और मेरे पैरों के नीचे से तखता हटेगा वो मेरा अंतिम शाद होगा किसी स्वार्थ भावना के बिना यहां यहां के बाद किसी पुरसकार की इच्छा किये बिना मैंने अनासक्त भाव से अपने जीवन को आजादी के नाम कर दिया है हमारे पूर्वजों को जरूर किसी सर्व शक्तिमान में आस्था रही होगी कि उस विश्वास के सच या उस परमात्मा के अस्तित्तों को जो भी चुनोती देता है उसे काफिद या पाखंडी कहा जाता है चाहे उस व्यक्ति के तरक इतने मजबूत क्यों नहों कि उन्हें जुठलाना नामुम्किन हो या उसकी आत्मा इतनी सशक्त क्यों नहों कि उसे ईश्वर के प्रकोब का तर दिखा कर भी जुकाया नहीं जा सकता और इसलिए ऐसे व्यक्ति को अभिवानी कहकर उसके निंदा की जाते हैं मैं घमंड की वज़े से नास्तिक नहीं बना इश्वर पर मेरे अविश्वास ने आज सभी परिस्थितियों को मेरे प्रतिकूल बना दिया है और ये इस्थिति और भी ज्यादा विगड़ सकती है जरा सा अध्यात में इस्थिति को काव्यात्म अपनोड दे सकता है लेकिन अपने अंत से मिलने के लिए मैं कोई तर्क नहीं देना चाहता हूं मैं यथार्थ वादी व्यक्ति हूं अपने विहवार पर मैं सिर्फ तरक्षील होकर विजय पाना चाहता हूं भले ही मैं हमेशा इन कोशिशों में काम्याब नहीं रहा हूं लेकिन ये मनुश्य का करतवव्य है कि वो कोशिश करता रहे क्योंकि सफलता तो संयोग और हालात पर ही निर्वर करती है आगे बढ़ते रहने वाले प्रतिक व्यक्ति के लिए जरूरी है कि वो पुरानी आस्था के सभी सिध्धान्तों में दोस्ट ढूने उसे एक-एक कर पुरानी मान्यताओं को चुनोती देनी चाहिए उसे सभी बारीकियों को परखना और समझना चाहिए अगर कठोर तर्क वितर्क के बाद वो किसी धार्ना तक पहुँचता है तो उसके विश्वास को सरहना चाहिए उसके तर्कों को गलत या जूठा भी समझा जा सकता है पर संभव है कि उससे सही ठैराया जाएगा क्योंकि तर्क ही जीवन का मार्ग दर्शक है लेकिन विश्वास बलकि मुझे कहना चाहिए कि अंध विश्वास बहुत घातक है वो एक व्यक्ति की सोच समझ की शक्ति को मिटा देता है और उसे सुधार विरोधी बना देता है जो भी व्यक्ति खुद को यथार्थ हुआदी कहने का दावा करता है उसे पुरानी मान्यताओं के सच को चुनोती देनी होगी और यदि आस्था तर्क के प्रहार को सहन ना कर पाए तो वो बिखर जाती है यहाँ अंग्रेज़ों का शासन इसलिए नहीं है क्योंकि ईशौर ऐसा चाहता है बल्कि इसलिए है क्योंकि उनके पास ताकत है और हम में उसका विरोध करने का सहस नहीं है अंग्रेज ईशौर की मदद से हमें कापू में नहीं रख रहे हैं बलकि वो पंदुकों, गोलियों, पुलिस और सेना के सहारे ऐसा कर रहे हैं और सबसे ज़्यादा हमारी बेपरवाही की वज़े से मेरे एक दोस्त ने मुझसे प्रार्थना करने को कहा जब मैंने उससे अपने नास्तिक होने की बात कही तो उसने कहा जब तुमारे आखरी दिन नज़्दीक आएंगे तब तुम यकीन करने लगोगी मैंने कहा नहीं मेरे प्यारे मित्र ऐसा कभी नहीं होगा मैं इसे अपने लिए अपमान जनक और नैतिक पतन की वज़े समझता हूँ ऐसी स्वार्थी वज़ों से मैं कभी प्राथना नहीं करूगा